आज हम बनाने वाले हैं ये बची हुई चाशनी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी recipe, जिसे हम khaja बोलते हैं। ये स्वाद में मीठे होते हैं, क्रंची भी होते हैं और रसी चाशनी जो है इनके अंदर तक भरी रहती है ना, तो खाने में बस मज़ा ही आ जाता है। ये देखिए आप, मैं आपको तोड़कर भी दिखा रही हूँ, अंदर तक इसमें चाशनी भरी हुई है। बहुत ही ज़्यादा रसीले हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और आपके घर में बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको ये khaja की recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम khaja बनाना शुरू करते हैं। Khaja बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए maida. तो मैं यहाँ पर एक कप से नाप कर डेढ़ cup maida ले रही हूँ। ये कोई भी एक कप आप ले सकते हैं मेज़रमेंट के लिए। इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी दो चम्मच घी। ये अभी जमा हुआ घी है, इसलिए मैंने एक बार में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी ले ली है। तो ये दो चम्मच के करीब घी है। अब घी को मैदे के साथ में अच्छे से मिक्स करना है। बहुत ही अच्छी बाइंडिंग होनी चाहिए इसके बीच में। और मतलब ये जो मोयन हमने डाला है ना घी का, आप चाहें तो तेल का भी डाल सकते हैं, लेकिन घी से बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनते हैं ये। तो हम इसका एक पेड़ा बनाकर देखेंगे। अगर लड्डू इसका बन रहा है, पेड़ा बन रहा है, तो हम घी इसमें मिक्स नहीं करेंगे। लेकिन ये जो मेरा पेड़ा था ना, ये बिखर रहा था थोड़ा सा, तो मैंने थोड़ा घी इसमें और डाल दिया है। तो करीबन ये तीन चम्मच के समथिंग घी हो गया है। तीन चम्मच घी आपको ज़रूर से लेना है, मतलब जो मोयन हमने डाला है ना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से डालना है, बिल्कुल कम नहीं रहना चाहिए। तो अब एकदम परफेक्ट मोयन हम इसमें दे चुके हैं तीन चम्मच घी का। और अब इसमें जो है पेड़े भी इसके बंद रहे थे, तो अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम डो लगाएंगे। इसका जो डो होगा ना, वो रोटी जैसे हम रोटी बनाते हैं उसके लिए डो लगाते हैं ना, उससे थोड़ा सा टाइट रखेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा भी टाइट नहीं रखना है, इस बात का ज़रूर से आप ध्यान रखिएगा। तो थोड़ा थोड़ा ही पानी मिक्स करिएगा। ये khaja ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और इसकी सबसे अच्छी ख़ास बात ये है कि इसमें चीज़ें बहुत ही कम इस्तेमाल होती हैं। आप देख सकते हैं कि अभी मैंने सिर्फ maida लिया है और इसमें थोड़ा सा घी डाला है, बस इतना ही, और पानी का इस्तेमाल है। तो हमारा ये जो डो है रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने ले ली है अपने घर पे पड़ी हुई बची हुई chashni. ये chashni में आप देख सकते हैं कि छोटा सा बादाम का टुकड़ा भी है, पिस्ता का टुकड़ा भी है, इसमें मैंने केसर के रेशे सब कुछ डाला हुआ है, तो हमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। बस इसे हम थोड़ा सा गर्म करेंगे। अगर आपके पास बची हुई चाशनी नहीं है, आपको फ्रेश बनानी है, तो आप डेढ़ कटोरी चीनी लीजिएगा और उसमें एक चौथाई का पानी डालकर एक तार की चाशनी आप बना लीजिएगा। तो यहाँ पर जो चाशनी है मैं इसको थोड़ा गर्म कर रही हूँ, थोड़ा सा पानी इसमें मैंने और डाल दिया है, तो इसको अच्छे से मैं बॉईल भी करूँगी। तो एक तार की चिपचिपी चाशनी हमें बनाकर तैयार करनी है। तो चाशनी बनाने में सिर्फ पाँच से सात मिनट का समय लगता है। और ये जो मेरी leftover chashni थी, यहाँ पर देखिए इसमें एक तार बन रहा है अच्छे से। तो अब बस गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और चाशनी को अब साइड में रख देंगे। देखिए मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और अब इस कढ़ाई को उठाकर साइड में रख देते हैं।
यहाँ पर अब मैंने ले ली है एक कटोरी और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ढाई चम्मच maida. अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑयल। कोई भी खाने वाला कुकिंग ऑयल आप ले सकते हैं और चाहें तो मेल्टेड घी से भी ये पतला सा घोल बना सकते हैं। इसका जो घोल बनेगा बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। आप ये देख रहे हैं ना, इस कंसिस्टेंसी का घोल आपको बनाकर तैयार करना है। आटा को रेस्ट करते हुए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, अच्छे से ये सेट हो चुका है। तो एक मिनट के लिए मैं इसको और मसल लूँगी, पूरा एक मिनट भी नहीं, बस हल्का सा इसको चिकना करना है और कुछ भी नहीं। तो देखिए इस तरह से मसल रही हूँ मैं इसको। इसको रोल करना है हमें। तो अब मैंने एक चौकी ले ली है, इसके ऊपर मैं अच्छे से इसको रोल कर रही हूँ। इस तरह से हाथ से घुमाना है, नीचे कोई भी कपड़ा रख लीजिएगा और चाहें तो आप डायरेक्ट पट्टी पर भी कर सकते हैं, अगर पट्टी आप साफ़ है तो। तो देखिए ये जो आटा है इसका मैंने अच्छा सा रोल बना लिया है और अब इसके हम छोटे छोटे लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो मैं इस तरह से इसके पीसेस कट कर रही हूँ। ये जो पीसेस हैं कुछ ज़्यादा ही छोटे हो गए हैं तो इनमें थोड़ा थोड़ा सा आटा और ऐड करते हुए इसके इस तरह से लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जितना आटा था ना उसमें से टोटल आठ लोइयाँ बनकर तैयार हुई हैं। ये थोड़ी सी बड़ी है साइज़ में, जो हम रोटी या पराठे के लिए लेते हैं ना उससे थोड़ी बड़ी साइज़ है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी थाली ले ली है क्योंकि जो चकला था ना वो छोटा था और ये जो लोई है इसके हिसाब से मुझे बहुत ज़्यादा पतला बेलना है इसको और ये बहुत ज़्यादा बड़ी भी बनेगी तो चौकी पर नहीं हो पाता, इसलिए मैंने ये बड़ी थाली ले ली है। अगर आपके चकला बड़ा है तो आप उस पर भी बेल सकते हैं या डायरेक्ट पट्टी पर भी बेल सकते हैं। आटा अगर आपने अच्छे से लगाया है तो maida मतलब इसकी जो रोटी या हमें शीट बनानी है इसको बेलने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस थोड़ा थोड़ा सा सूखा आटा इस पर डस्ट करते जाइए और ये आराम से देखिए मैंने कितनी बड़ी बेल ली है। तो मैंने बस एक या दो बार ही आटा लगाया था सूखा और ये शीट मैंने बनाकर तैयार कर ली है। इसी तरह इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर ये मैंने एक और शीट बना ली है। इसे भी एकदम पतला बेला है और उतना ही बड़ी साइज़ में बेला है। तो ये दो शीटें हमारी तैयार हो चुकी हैं। इसे एक के ऊपर एक रख सकते हैं, लेकिन बीच में इसमें थोड़ा सा सूखा maida डस्ट कर दीजिएगा ताकि आपस में चिपके ना। तो ये देखिए मैंने दूसरी भी शीट रख दी थी और इस तरह से मैंने चार शीट बनाकर तैयार कर ली हैं। अब वापस से एक शीट लूँगी और इस थाली पर रख रही हूँ। इस तरह से देखिए अच्छे से इसमें बिल्कुल भी बबल्स नहीं होना चाहिए, मतलब गैप नहीं होना चाहिए, हवा इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो हमने ये जो घोल बनाया था maida और तेल का, वो घोल हम इस पर थोड़ा सा स्प्रेड करेंगे। पूरे में अच्छे से लगाना है, बिल्कुल भी कोई जगह खाली नहीं रहना चाहिए, क्योंकि जहाँ पर आपने ये खाली छोड़ दिया, मतलब जहाँ पर तेल नहीं लगेगा वहाँ से ये चिपक जाएगा और फिर जो khaja है ना वो खिले खिले नहीं बनेंगे। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अच्छे से इस घोल को स्प्रेड करें। यहाँ पर देखिए मैंने दूसरी शीट भी इस तरह से बिछा दी है, इस पर अच्छे से इसको सेट कर देंगे। अगर कहीं से ये छोटी है तो हल्का हल्का सा खींचेंगे ना तो ये इक्वल हो जाएगी। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। जो maida है वो बहुत ज़्यादा तनता है, इस वजह से हम ऐसा कर सकते हैं। तो देखिए दूसरी शीट भी मैंने इस पर सेट कर दी है और जो maida और तेल का घोल है ना, वो मैं इस पर लगा रही हूँ। उंगली की हेल्प से अच्छे से लगाएंगे, पूरे में करना है। आप चाहें तो ब्रश से भी ये कर सकते हैं, पर मैं फिंगर से ही कर रही हूँ ताकि मुझे पता चलता रहे कहाँ पर गैप है। ब्रश में इतना पता नहीं चल पाता है इसलिए। तो ये तीसरी शीट अब हमारी सेट हो रही है। ये टोटल मैं पाँच शीट का बैच बनाने वाली हूँ और तीन का मैं लास्ट में बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैं पाँच शीट का बनाने वाली हूँ। अभी हमारी तीन शीट हो चुकी हैं। ये चौथी शीट मैंने ली है, इसको भी अच्छे से इस पर फैला रही हूँ। ये साइज़ में थोड़ी ज़्यादा ही बड़ी है। ऊपर से मैंने इसके वो घोल लगा लिया है और ये पाँचवीं शीट आ चुकी है। इसको भी हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। फैलाना है अच्छे से इस पर ताकि और बीच में कहीं भी बबल्स नहीं होना चाहिए, कहीं पर भी गैप नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। तो इसे अच्छे से हाथ से दबाते रहिएगा। और इस पर भी देखिए मैंने थोड़ा सा जो घोल था वो लगा दिया है। इसे चारों तरफ से अच्छे से हम दबा देंगे ताकि ये कहीं से भी फटे ना या खुले ना। अब क्या करेंगे, साइड से इसको थोड़ा सा उठाएंगे और इस तरह से इसको घुमाएंगे। आपके khaja एकदम परफेक्ट बने इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये जो हम रोल करने वाले हैं ना, ये एकदम टाइट होना चाहिए, बिल्कुल भी लूज़ नहीं होना चाहिए। ये जो परतें बनेंगी इसमें, इनमें गैप नहीं होना चाहिए ज़्यादा, नहीं तो ये पूरा बिखर भी सकता है जब आप ऑयल में फ्राई करेंगे ना तब। तो देखिए मैं फिंगर की हेल्प से अच्छे से इसको रोल कर रही हूँ और कहीं से भी अगर मुझे लूज़ लगता है तो मैं वापस से इसको हटाकर फिर से इसको टाइटली सेट कर रही हूँ। इस तरह से आपको करना है। देखिए कितने आराम से कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं किया है ताकि आपको अच्छे से मैं दिखा पाऊँ। और ये देखिए मैं इस तरह से इसको रोल कर रही हूँ। पहले आधा हिस्सा करती हूँ, फिर दूसरी साइड से करती हूँ। तो ऐसे करने से ये बहुत ज़्यादा टाइटली अच्छे से सेट हो जाएगा और बिल्कुल भी गैप नहीं आएगा। अब हल्का सा अगर आपको ये फूला लगता है बीच में तो इस तरह से उंगली से प्रेस करके अंदर की तरफ दबा दीजिए। और फिर लास्ट में इस पर हमें पानी लगाना है क्योंकि इसे हम चिपकाने वाले हैं ना, इसलिए तो पानी से ही अच्छे से चिपक जाएगा। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पानी अच्छे से लगा दिया है और अब देखिए पानी के ऊपर ही मैं इसको घुमा रही हूँ। अब थोड़ा सा इसको और घुमा देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए, बिल्कुल भी खुलना नहीं चाहिए, नहीं तो हमारा जो khaja का शेप है ना वो ख़राब हो जाएगा और वो फिर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको चार से पाँच बार घुमा दिया है और ये अच्छे से चिपक भी गया है। अब इसके हम साइड्स कट कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है बिल्कुल भी इक्वल नहीं है ये, और ये देखिए एकदम खोखला है तो ये हमारे काम का नहीं है। और यहाँ भी मुझे इसकी अच्छी परतें नहीं दिख रही थी तो मैंने ये वाला हिस्सा और थोड़ा और कट कर दिया है। और यहाँ पर अच्छी हमें परतें दिख रही हैं। तो अब हम इसके khaja के पीसेस कट करेंगे। तो उंगली से थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए इसके पीसेस कट करना है। बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रखना है, मतलब बहुत ज़्यादा चौड़े पीसेस कट नहीं करने हैं, क्योंकि अभी जब हम इस पर बेलन फेरेंगे ना तो ये वैसे भी चपटा होकर हल्का सा चौड़ा हो जाता है, मतलब फैल जाता है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसके पीसेस बहुत ही आराम से कट कर रही हूँ। इधर उधर कहीं भी चाकू नहीं लगना चाहिए, नहीं तो वहाँ से ये फट भी जाएगा। तो देखिए मैं आपको इसकी परतें दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छे से ये परतें हमें साफ-साफ दिख रही हैं। इसके अंदर जो हमने ये घोल लगाया था इसकी वजह से एक एक परत अच्छे से खिलकर बाहर आएगी। तो देखिए इस तरह से आपको कट करना है। जल्दी से सारे पीसेस को कट कर लेते हैं और फिर हमारे खाजा बस फ्राई करने वाले हैं हम। तो ये देखिए अच्छे से इसकी परतें भी आपको नज़र आ रही हैं। इसी तरह से आप भी तैयार कर सकते हैं बनाकर, बहुत ही ज़्यादा आसान है तरीका, तो आप देख ही रहे हैं। अब देखिए मैंने एक खाजा का पीस लिया है, मतलब एक स्लाइस लिया है, उसको उंगली से हल्का सा चपटा कर दिया और इस तरह से उस पर एक बेलन फेर दिया है। इससे क्या होगा कि ये हल्के से चपटे हो जाएंगे और जब हम इनको फ्राई करेंगे ना तो ये अच्छे से फूल जाएंगे, एकदम गोल गोल हो जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं देखने में ये। तो हल्का सा बस उंगली से प्रेस कर दीजिए और फिर इस पर एक या दो बार बेलन फेर दीजिए। और बेलन एकदम हल्के हाथ से फेरना है, बिल्कुल भी इसमें ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा चिपक जाएंगे आपस में और फिर ये बिल्कुल भी खिलेंगे नहीं। जैसी परतें हमें चाहिए बिल्कुल वैसी परतें नहीं मिलेंगी। तो यहाँ पर मैंने सारे खाजा के पीसेस बनाकर तैयार कर लिए हैं और यहाँ से अब हम इन्हें फ्राई करने वाले हैं। तो देखिए मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और मैंने ये अभी रखा है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था। तो ऑयल हमें जो चाहिए बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, मतलब ये हल्का फुल्का ही गर्म हो पाएगा। और फिर हम इसमें ये पीसेस डालते जाएंगे, एक एक करके ही डालना है ताकि जो ऑयल का टेम्परेचर है वो एकदम से डाउन भी ना हो जाए। और गैस की फ्लेम को एकदम लो रखना है, जितनी आपसे हो सकती है उतनी लो रखिएगा। तो ये खाजा बहुत ही अच्छे से खिले खिले बनकर तैयार होंगे। अभी हमें इसमें बिल्कुल भी चम्मच नहीं चलानी है, करछी वगैरह बिल्कुल नहीं लगानी है। जब ये अपने आप ऊपर उठकर आएंगे, जैसे ये सिकते जाएंगे ना वैसे ही ऊपर उठकर भी आ जाएंगे। तो जब ऐसा हो जाएगा ना तब हम इसमें चम्मच लगाएंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ऑयल है अच्छे से गर्म हो गया और ये खाजा भी एक एक करके ऊपर उठकर आ रहे हैं। जैसे ये फ्राई होते जा रहे हैं, सिक रहे हैं, वैसे ही ऊपर उठकर आ रहे हैं। तो अब हम करछी से इसको चलाएंगे और चारों तरफ से अच्छे से इनको हमें फ्राई करना है एकदम गोल्डन कलर आने तक। तो हल्का सा गोल्डन कलर आ भी चुका है। एक बैच को फ्राई होने में करीबन 10 से 12 मिनट का समय लगता है और हम इन्हें एकदम हल्की आंच पर, मतलब जितनी धीमे आंच से हो सकती है उतनी धीमी आंच पर हम इनको फ्राई करते हैं। फिर जब भी इनका कलर हल्का गोल्डन हो जाता है ना, तब गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे और फिर इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा एक बैच बनकर तैयार हो चुका है।
और आप इनकी परतें भी देख पा रहे होंगे कि कितने अच्छे से परतें खिलकर निकली हैं। तो इस तरह से खाजा बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। अब तुरंत ही इन्हें चाशनी में भी डाल देंगे और अच्छे से अलट पलट कर चाशनी इसमें अंदर तक भर जानी चाहिए, बिल्कुल ऐसे हमें इन्हें डुबोना है। ये जो चाशनी थी ना, ये गुलाब जामुन की बची हुई थी, तो मुझे कुछ बनाने का भी मन कर रहा था मीठा घर में, तो मैंने सोचा कि क्यों ना खाजा बना लिए जाए, तो चाशनी का भी इस्तेमाल हो जाएगा और हमारी एक नई recipe भी बन जाएगी। तो जिनके पास अगर चाशनी बच भी जाती है ना, तो वो इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। दो मिनट तक चाशनी में खाजा को रखेंगे और फिर इन्हें बाहर निकालेंगे। बहुत ज़्यादा समय तक बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो यहाँ देखिए मैंने दो मिनट तक इनको रखा और फिर मैं एक अलग बाउल में इनको निकाल रही हूँ। तो इस तरह से देखिए अच्छी सी शाइन आ गई है, बहुत ही अच्छे से चाशनी इन पर चढ़ चुकी है। यहाँ पर मैंने सेकंड बैच भी बनाकर तैयार कर लिया है, अच्छे से फ्राई कर लिया है इसको, एकदम गोल्डन कलर आ गया है। इससे ज़्यादा गोल्डन बिल्कुल मत करिएगा, वरना वो खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। और ये रहा हमारा आखिरी और तीसरा बैच। तो यहाँ पर ये ढेर सारे खाजे बनकर तैयार हो चुके हैं। और ये जो चाशनी है मैंने वापस से थोड़ी बनाई है क्योंकि कम पड़ गई थी और जो आटा लगा था वो थोड़ा ज़्यादा था, तो कोई बात नहीं, <laughs> इसका हम आगे भी इस्तेमाल करेंगे। और मैं एक और आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगी leftover chashni की। तो देखिए हमारे सारे खाजे बनकर तैयार हो चुके हैं। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। एकदम जूसी है ये, अंदर तक चाशनी इसमें भरी हुई है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और सब मतलब दीवाने हो गए थे क्योंकि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं खाजा। तो देखिए मैं आपको एक और दिखा रही हूँ, सारे खाजा में ऐसे ही चाशनी भरी हुई है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है ये, अंदर से ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट और चाशनी जैसे भरी है ना, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं खाने में। एक एक परत इसकी खिलकर निकल रही है, ऐसे आप देख सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये खाजा की वीडियो और ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching and मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय, अपना ध्यान रखिएगा और मेरी और भी वीडियोस को आप ज़रूर देखिएगा।